स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं अभिनव सिंह। तो दोस्तों ये ऑनलाइन टेस्ट का छठवां सीरीज़ है, तो काफ़ी खास है आज का ये। बाकी के पांच जो लोग नहीं देखे उसको ज़रूर देख लेना, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, प्लेलिस्ट में मैं डाल दिया हूँ, वहाँ पे बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। तो जो लोग पूछते हो कि कहाँ से तैयारी करें, कैसे करें, तो प्लेलिस्ट में जाओगे आप तो लिब्रे ऑफिस तो छोड़ना नहीं किसी को, पूरा अच्छे से देख लो। पहली बात, डिजिटल फाइनेंस, इंटरनेट से क्वेश्चंस, कंप्यूटर के क्वेश्चंस, ऐसे बहुत सारे वहाँ पे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, बैंकिंग के क्वेश्चंस। तो मैंने आप देखोगे ना तो मिलेंगे आपको, जितने भी सितंबर में पूछे गए क्वेश्चंस, जितने भी अगस्त में पूछे गए क्वेश्चंस, ये सब आपको देखना है। बहुत खास है, बहुत हेल्प मिलेगा आपको, इतना समझ के चल रहा है। जो न्यू सिलेबस में मैं ट्यूटोरियल बनाया उसको भी आपको देखना है, जितना भी देख सको, ठीक है। और आप लोग मुझे फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पे ज़रूर वहाँ पे फॉलो करना, वहाँ की मेरी आईडी अभिनव सिंह वन सेवन सेवन, ताकि वहाँ पे क्वेश्चन भेज सको जिनका भी एग्जाम हो, ठीक है। और सभी जानते हो कि छः बजे करंट अफेयर्स और आठ बजे शाम को डेली ट्रिपल सी का क्लास मेरा चलता है। तो आठ बजे शाम को डेली सब लोग तैयार हो जाया करो, सारे कामों से फुर्सत लेके, और बहुत खास होता है टेस्ट। सिर्फ ये टेस्ट फॉलो करोगे, जो मैं बताऊंगा ध्यान से सुना करो, वो सब फॉलो करोगे आप, जैसे प्ले लिस्ट जाके देखोगे तो हंड्रेड परसेंट आप एग्ज़ाम में पास करोगे, वो भी अच्छे ग्रेड से। इतना ध्यान देना बस। बहुत लोग पास हुए सब जानते हो, और आगे भी सब पास होंगे, इतना पक्का है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में अधिकतम फॉन्ट साइज कितना हो सकता है मैक्सिमम। तो ये काफ़ी खास है क्वेश्चन ये भी, इसमें कई सारे क्वेश्चन बन जाएंगे आपके, मैं बताता हूँ किस तरह से। तो राइटर पूछ रहा है, राइटर हो, कैल्क हो या फिर पावर पॉइंट, तीनों में वही होता है सेम, ठीक है। तो मैंने आपको दिखाया था कई बार। तो 96 ट्यूटोरियल ज़रूर देख लेना आप लोग, तो उसमें आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। जैसे एक बार दिखाऊँ मैं, जैसे ये कैल्क हमारे सामने मान लो कैल्क ही है, तो ये देखो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट टेन होता है कैल्क का और राइटर का बारह होता है। इसमें अगर ड्रॉप डाउन मेनू की बात करोगे ना, सबसे नीचे जब जाओगे आप देखोगे 96 दिख रहा है ये, और सबसे ऊपर देखोगे तो यहाँ पे सिक्स दिख रहा है। मतलब मिनी ड्रॉप डाउन मेनू जो होता है सबसे कम से कम छः और एकदम निन्यानवे होता है। लेकिन अगर वैसे देखो, वैसे अगर करना चाहोगे आप तो इसमें मान लो अगर आप यहाँ पे कुछ भी लिखो, जैसे एक हज़ार लिखोगे, एंटर करोगे तो ये ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन आ जाता है। मैक्सिमम तो ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन होता है। अगर आपके ऑप्शन में ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन का विकल्प मिलता है तो आपको उसी पे करना है, नहीं तो नाइन्टी सिक्स तो होता ही है ड्रॉप डाउन मेनू में, देखा जैसे आपने अभी, ठीक है। ये बात ध्यान देना, मिनिमम दो, maximum triple nine point nine और ड्रॉप डाउन मेनू में मिनिमम सिक्स, मैक्सिमम नाइन्टी सिक्स। इतनी बातें आपको ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस राइटर में न्यूनतम जूम कितना प्रतिशत तक कर सकते हैं? तो न्यूनतम जूम राइटर में कितना कर सकते हैं?
तो आप राइटर का बताओ, मैं आपको कैल्क और इम्प्रेस दोनों का बता दूंगा। राइटर पूछे तो ट्वेंटी, कैल्क पूछे तो भी ट्वेंटी, और अगर मान लो पूछ लिया इम्प्रेस तो फाइव। और मैक्सिमम बात करें तो राइटर में छः सौ, कैल्क में चार सौ और इम्प्रेस में थ्री थाउजेंड, तीन हज़ार। तो ये जो मैंने बोला ध्यान देना आप, ठीक है। अब next, shortcut key for side bar in LibreOffice. Side bar की शॉर्टकट की क्या होती है लिब्रे ऑफिस में? तीनों में वही होता है सेम। लिब्रे ऑफिस में कैल्क हो, राइटर हो, किसी में भी एक ही शॉर्टकट की यूज़ करते हैं। तो साइड बार की शॉर्टकट की क्या होती है? जैसे जो चीज़ जिस जो इसे जिसका भी शॉर्टकट की आप पूछते हो, जानना है नहीं मालूम है आपको, तो सीधा सा जाया करो, मेरा जो ट्यूटोरियल है जैसे उसका राइटर का देख लो, उसमें सारे आपको शॉर्टकट की मिल जाएंगे, मैं सारा बता दिया हूँ आपसे। चले जाओ इम्प्रेस में उसका देख लो, चले जाओ कैल्क में उसका देख लो, पहले राइटर देख लो तो उसमें सारा क्लियर हो जाएगा आपको ज़्यादा से ज़्यादा। तो साइड बार का पूछे तो कंट्रोल प्लस एफ फाइव होता है, इतना बात आपको ध्यान में रखना है। F five, control plus F five से साइड बार की शॉर्टकट की होती है। साइड बार का तो जैसे किनारे होता है ना ऐसे इधर, तो वही साइड बार होता है। और ये कंट्रोल प्लस एफ एट है, ये फील्ड शेडिंग का शॉर्टकट की है, ठीक है, ये भी ध्यान देना है। Control plus F eight field shading, ये control plus F nine field name, और control plus F ten field formatting जो मार्क्स होता है उसको ऐड करने के लिए कंट्रोल प्लस टेन यूज़ करते हैं। फॉर्मेटिंग मार्क्स ऐड करने के लिए कंट्रोल प्लस टेन यूज़ करते हैं। आप ट्यूटोरियल देखोगे उसमें सब कुछ मैं दिखाया हूँ, इसलिए कहता हूँ उसको देख जरूर लेना, तो उससे क्या होगा, बहुत हेल्प मिलता है आपको, ठीक है। ज़रूर देखना जाके सब लोग, जो लोग अभी तक नहीं देखे हो। अब next, T F T stand for, मतलब टी एफ टी का फुल, फुल फॉर्म क्या होता है? तो लाइक कर देना सब लोग वीडियो को, जो लोग अभी तक लाइक नहीं किए हो तो लाइक कर दिए करो। ज़्यादा से ज़्यादा सब लोग भूल जाते हो, देखता हूँ कई लोग जब कहते हो दो तीन बार तो ज़्यादा करते हो, तो कहने की ज़रूरत है क्या, जब लाइक कर दिया करो, ठीक है सब लोग। तो टी एफ टी का फुल फॉर्म क्या होता है, टी एफ टी होता क्या है? टी एफ टी मतलब एक, टी एफ टी का फुल फॉर्म होता है thin film transistor. Thin film transistor ये होता क्या है, एक डिस्प्ले है, ठीक है। एल सी डी होता है ना, एल सी डी, एल सी डी को ही थिन फिल्म ट्रांसिस्टर बोलते हैं, एल सी डी को ही। तो एक डिस्प्ले होता है एक प्रकार का एल सी डी, उसको बोलते हैं थिन फिल्म ट्रांसिस्टर। एल सी डी मतलब अगर पूछ ले तो लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले होता है, तो वही होता है टी एफ टी। ये बात ध्यान देना, हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा एग्जाम में बस। अब कब पूछा जाएगा ये मुझे भी नहीं मालूम, लेकिन पूछा हंड्रेड परसेंट जाएगा। अब नेक्स्ट, बी कॉलम को जोड़ने का कौन सा फार्मूला सही है? जैसे पूरा बी कॉलम आपको जोड़ना है तो इसमें से कौन सा करेक्ट लग रहा है आपको?
बी में जितने भी लिखे हुए हैं, मान लो बी में सब कुछ लिखा हुआ है, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ, तो पूरा को जोड़ लेना आपको, पूरे को। तो क्या करोगे, तो कभी भी पूरे को जोड़ना हो तो आपको ये वाला फार्मूला यूज़ करना चाहिए। देखो इस पूरा मतलब क्या होता है, जैसे बी वन से लेके one zero four eight five seven six इतना टोटल नंबर ऑफ रोज़ होते, तो जितने रोज़ होते हैं तो हमें उतने पर लिखना होगा तभी टोटल जोड़ेंगे। तो हमें रोज़ भी पता होना चाहिए one zero four eight five seven six total rows होते हैं किसमें, कैल्क में, ठीक है, ये बात ध्यान देना है। तो ये होता है टोटल को जोड़ने का। ये वाला फार्मूला गलत नहीं, ये वाला एग्जैक्टली सही फार्मूला, लेकिन ये अलग अलग जोड़ता है, जैसे बी वन और ये वाला, ठीक है, बी वन और बी टू जोड़ना हो, बी वन और बी फाइव जोड़ना हो तो कॉमा लगा के जोड़ते हैं। टोटल जोड़ना हो वहाँ से लेकर वहाँ तक, तो ये वाला फार्मूला यूज़ करते हैं। इतना ध्यान देना आपको। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस में कुल कॉलम की संख्या, रो, एक कैल्क की बात कर रहा है, तो कैल्क में, लिब्रे ऑफिस कैल्क में कॉलम की कुल संख्या कितनी होती है? रोज़ तो अभी मैंने बताया आपको, रोज़ होता है one zero four eight five seven six, ये ध्यान से देख लो, one zero four eight five seven रट लो इसको। और कॉलम पूछे तो one zero two four, simple सी बात है। और अगर एक्सेल में पूछ ले तो one zero six seven eight, ये किसका होता है? एक्सेल में टोटल कॉलम होते हैं, और एक्सेल में और कैल्क में दोनों रोज़ बराबर होते हैं। रोज़ दोनों में एग्जैक्टली बराबर हैं, लेकिन कॉलम अलग अलग हैं, ठीक है, इतना ध्यान देना आपको। अब नेक्स्ट, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या है? हंड्रेड परसेंट सारे क्वेश्चन पूछ जाएंगे, इतना जान के चलना है आपको। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, इसलिए बोलता हूँ ध्यान से देख के सब कुछ, ये सब क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, मेरे पास आए हुए थे, तो जो जो आते हैं सब मेरे पास भेजते हैं, बहुत लोग भेजते हैं, वैसे हज़ारों लोग भेज देते हैं, तो बड़ा हेल्प मिलता है लोगों का। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, तो ये जो है बिटकॉइन जो होता है उसमें यूज़ किया जाने वाला टेक्नोलॉजी, पहली बात। दूसरी बात, सुरक्षित लेन देन में सहायक होता है, तो ये बिल्कुल सही बात है। एक्चुअल में हुआ है क्या, देखो बिटकॉइन में सबसे पहले बिटकॉइन ने इसको ब्लॉक ब्लॉकचेन जो टेक्नोलॉजी इसको इस्तेमाल किया सबसे पहले, अभी वही ज़्यादा इस्तेमाल भी करता है, लेकिन फ्यूचर में क्या है कि इसको और भी हर जगह इस्तेमाल किए जाने की प्लान बना रहे हैं। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जो है वो अलग-अलग ब्लॉक होते हैं, अलग-अलग बैचेस में करते हैं, इसलिए सुरक्षित माना जाता है। अब नेक्स्ट, डिस्क्रिप्शन और एन्क्रिप्शन का प्रदर्शन क्या होता है? यह हमारे डेटा को सुरक्षित रखता है, सुरक्षित लेन देन में सहायक होता है। देखो एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे क्वेश्चंस जो आते हैं मेरे पास, उसके ऑप्शन सबके नहीं रहते मेरे पास, वहाँ पे ऑप्शन कुछ और हो सकते हैं, इतना जान के चलना है आपको।
ठीक है, इसीलिए ध्यान से समझा करो जो मैं बताता हूँ, क्योंकि ऑप्शन बदल सकते हो वहाँ पे। आप लोग समझे रहोगे तो कर ले जाओगे। तो होता क्या है ये, तो इंक्रिप्शन क्या होता है मालूम है? जैसे हम इंक्रिप्ट करता है किसी अलग कोड में, जैसे पासवर्ड डालते हो कहीं पे तो क्या होता है, लिखते हो फाइव हो, लिखते हो फोर हो, उसमें लिखता क्या है स्टार जैसा, वही होता है इंक्रिप्शन। और डिस्क्रिप्शन क्या करता है, उसको बदल देता है असली वाले मोड में, जैसे जो आप, जो भी आप लिखे हो वही बदल दे, उसी में बदल देता है। तो वही दोनों होते हैं, ये दोनों इसका सही आंसर हो जाएगा। इतना ध्यान रखना है। कहने का मतलब जैसे मैंने समझाया ध्यान से, इंक्रिप्शन क्या करता है, एक अलग कोड में बदलता है, डिस्क्रिप्शन उसको फिर से उसी कोड में बदलता है, तो ये दोनों आपस में मिलकर काम करते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट, LibreOffice राइटर में सुपर स्क्रिप्ट की शॉर्टकट की क्या है? सुपर स्क्रिप्ट, अच्छा सुपर स्क्रिप्ट क्या होता है और सब स्क्रिप्ट दो तरह के होते हैं। जैसे ये नन है, नन, ठीक है। अब यहाँ पे हमें कुछ सुपर स्क्रिप्ट करना है, तो करना क्या है, जैसे यहाँ पे कुछ लिखोगे ना, जैसे ये है सुपर स्क्रिप्ट, समझ रहे हो नहीं बात, ये सब स्क्रिप्ट है। अगर सुपर स्क्रिप्ट करना है तो क्या करोगे, यहाँ पे जैसे आप कुछ लिखोगे ऊपर की साइड लिखेगा, जैसे स्क्वायर की तरह, देखो ऊपर आ रहा है ना, नन के ऊपर स्क्वायर हो गया, ये नीचे आ गया तो सब, तो जी जो लिखा है सब स्क्रिप्ट है और एट जो लिखा है सुपर स्क्रिप्ट है। बस यही होता है सब और सुपर, इतना आपको पता चल गया। अब बताओ उसका शॉर्टकट की क्या होता है। तो सुपर पूछे तो control plus shift plus P, sub पूछे तो control plus shift plus B, समझ रहे हो? सब स्क्रिप्ट बी, देखो सुपर में बीच में पी है और सब में बीच में बी है, एस यू बी बी है और इसमें एस यू पी पी है, तो इससे आप पहचान सकते हो पी से super control plus shift plus P और control plus shift plus B subscript. इतना ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। अब नेक्स्ट, LibreOffice Calc में डायरेक्ट फॉर्मेट क्लियर करने की शॉर्टकट की क्या है? एक कैल्क को पूछ ले या फिर राइटर, दोनों में एक हो, सेम होता है, लेकिन इम्प्रेस में ऐसा नहीं होता है। मैं बताता हूँ आपको कैसे। तो इसका सही आंसर वैसे हो जाएगा कंट्रोल प्लस एम। अब देखो कंट्रोल प्लस एम से होता क्या है कि जितनी भी फॉर्मेटिंग हो सब क्लियर हो जाएगा पहली बार डायरेक्टली। लेकिन यही चीज़ कैल्क और राइटर में अप्लाई कर सकते हो, लेकिन अगर इस इम्प्रेस में करोगे तो नया स्लाइड ऐड करने की शॉर्टकट की है ये। आपको नई स्लाइड ऐड करनी है तो कंट्रोल प्लस एम यूज़ कर सकते हो। किसमें? इम्प्रेस में। उसमें ये काम नहीं करेगा डायरेक्ट फॉर्मेटिंग, क्लियर फॉर्मेटिंग का, ठीक है, ध्यान देना इतना। अब नेक्स्ट, ए ई पी एस का पूर्ण रूप क्या होता है? ए ई पी एस, A E P S important है। तो इसका मतलब होता है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। तो ये जो आधार के द्वारा हम पेमेंट वगैरह कर लेते हैं, तो उसी का एक टेक्नोलॉजी बनाया गया, उसी का सिस्टम है ये, इसी के द्वारा हम करते हैं। जैसे आधार कार्ड से कुछ भी कर लेते हैं, आधार से अंगूठा लगाओ, कहीं से पैसा निकालना है, पैसा भेजना, सारा काम हो सकता है। अपने खाते की जानकारी भी मिल सकती है इससे। तो ये बात ध्यान देना आप। नेक्स्ट, कैल्क में करंट विंडो से बाहर निकलने की शॉर्टकट की क्या है? बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है ये, लेकिन इसमें दो क्वेश्चन हैं आपके, दो क्वेश्चन आराम से बन जाएंगे इसमें, दो क्या तीन भी बन सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ कैसे। पहले आप एक तो बताओ, तो इसका आंसर हो जाएगा कंट्रोल प्लस डब्लू। मैंने आपको बताया था ना, कंट्रोल प्लस डब्लू से कहीं से भी करंट विंडो पे आप बाहर जा सकते हो, कोई सा भी हो, सिर्फ कैल्क नहीं, राइटर भी, इम्प्रेस भी, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट सबसे। और कंट्रोल प्लस क्यू से क्या होता है, डायरेक्टली पूरे लिब्रे ऑफिस से आप बाहर आ जाओगे, पूरे लिब्रे ऑफिस से बाहर आ जाओगे आप, पूरा बंद हो जाएगा। और इसमें अगर ये शिफ्ट के बजाय यहाँ पे आल्ट कर दूँ तो क्या हो जाएगा, ये एक कमेंट ऐड करने की शॉर्टकट की है। क्या? कमेंट। ये ऑल्ट यहाँ पे हो जाए तो कमेंट ऐड करने की शॉर्टकट कुंजी है। इतना बात आपको तीन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, तीनों बहुत पूछते हैं तीनों, इतना जान के चलना। अब नेक्स्ट, नेम बॉक्स कहाँ होता है? अच्छा, नेम बॉक्स क्या होता है? ये नेम बॉक्स जहाँ पे किसी भी सेल का एड्रेस दिखाई देता है। पूछ रहा है मेनू बार के नीचे बाएं तरफ, मेनू बार के ऊपर दाएं तरफ, स्टेटस बार पर, मेनू बार के नीचे दाएं तरफ, कौन सा सही होगा? जैसे ये है कैल्क, अब इसमें नेम बॉक्स कौन है मालूम है? ये है नेम बॉक्स। देखो लिख के आ रहा है नेम बॉक्स, तो बी वन जहाँ लिखा है ये, ये है नेम बॉक्स। ये कहाँ पे है? मेनू बार के नीचे है और बाएं तरफ। यही है, कुल मिला के यही है नेम बॉक्स। ये कहाँ होता है आप देख लो, जो भी मान लो ये ना आए कुछ और आ जाए तो यही होता है, इतना समझ के कर लेना है आपको। मेनू बार ये है, सबसे उप-, सबसे ऊपर टाइटल बार, उसके बाद ये मेनू बार होता है, ठीक, इतना ध्यान रखना है आपको। चलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मेनू बार के नीचे बाएं तरफ ये है, ठीक है। अब नेक्स्ट, ए वन और ए टू को जोड़ने का सही फार्मूला कौन है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इंपॉर्टेंट क्यों मैं आपको बताता हूँ, इसमें बड़ा कंफ्यूजन होता है। ए वन और ए टू को जोड़ने का सही फार्मूला कौन सा है?
इसका सही हो जाएगा ये सी नंबर। लेकिन ये भी सही लग रहा है आप सभी को, है कि नहीं? अगर बीच में और लिख दे तब ये कॉमा लगाना है, एग्जैक्टली सही फार्मूला है। अगर बीच में ए टू ए वन से ऐसा लिख दे, ए वन से ए टू तक जोड़ने का सही फार्मूला कौन सा है, तो टोटल जोड़ने का ये होता है और अलग-अलग जोड़ने का ये होता है। समझ गए कि नहीं बात? टोटल जोड़ना हो तो पूछ ले ए वन से लेके ए टू तक, तो ये वाला करना है आपको, इतना ध्यान रखना है जो जो मैंने बोला। अब नेक्स्ट, LibreOffice Calc में किसी नंबर को करेंसी फॉर्मेट में बदलने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया आपके सामने। करेंसी फॉर्मेटिंग करनी है तो क्या करोगे? तो ये जो भी LibreOffice का ट्यूटोरियल देखा होगा कैल्क वाला, उसको तो पता ही होगा। जैसे मैं एक बार थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपको करेंसी फॉर्मेट। जैसे यहाँ गए तो यहाँ पे ये कैल्क है आपके सामने, तो यहाँ पे फॉर्मेटिंग में गए, फिर नंबर फॉर्मेट करना है मान लो, तो करेंसी तो नंबर में ही करोगे ना, नंबर में देखो general format, number format, percentage format, currency format, date format, time format, scientific format. देख रहे हो कितना है, ये स्क्रीनशॉट ले लो फटाक से और रट लेना सारे। करेंसी का क्या दिया हुआ है, control plus shift plus four, percentage का control plus shift plus five, number का control plus shift plus one, general करना है तो control plus shift plus six, scientific करना है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस टू। समझ गए कि नहीं बात? तो करेंसी वाला हमें करना है तो कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस फोर, तो हमारा आंसर क्या होगा, सी नंबर हो जाएगा। तो बड़ा इंपॉर्टेंट था ये, क्या पूछ ले कोई भरोसा है, कुछ भी पूछ सकता है। अब नेक्स्ट, इनमें से कौन सबसे अच्छा विश्वकोश है बताइए। सबसे अच्छा भी पूछ सकता है या सबसे बड़ा भी पूछ सकता है, ऐसा कुछ पूछा गया था, हंड्रेड परसेंट पूछा गया था, ऐसा नहीं डाउट है इसमें कुछ, जितना मैं बता रहा हूँ आपको। ये सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इतना समझ के चलना है आपको, क्योंकि मुझे मालूम है ना रूल ट्रिपल सी का क्या होता है। क्वेश्चन हमेशा रिपीट होते हैं, वही उनका एक ही डेटाबेस है, बना देते हैं बार बार, वही अदल बदल के देते हैं। बड़ा सारा क्वेश्चन होता है उनमें, ऐसा नहीं कि आसान है, हल्के में ज़्यादा मत लेना कोई, पढ़ पढ़ोगे तो हल्के में लेना जो पढ़ रहे हो, और जो नहीं पढ़ रहे हो वो तो बिल्कुल हल्के में मत लेना। विकीपीडिया सिंपल सी बात है, ठीक है। बाकी तो गूगल, याहू, क्वेरा ये सब सर्च इंजन है। क्वेरा तो एक तरह से भी सर्च इंजन है समझ लो, ये क्वेश्चन आंसर वाला है। अब नेक्स्ट, डी ई एस का पूर्ण रूप क्या होता है? D E S, D E S, अरे डी एस काम क्या होता है? डी एस का देखो सब में इंक्रिप्शन लिखा हुआ है, मतलब डी का काम क्या होता होगा कि हमारे डेटा को सुरक्षित बना देता है, एक अलग कोड में बदल देता है, है कि नहीं। जैसे पासवर्ड वगैरह करते हैं तो बताया मैंने अभी आपको, उसी टाइप में कुछ काम करता है ये, तो यही इसका डेटा इंक्रिप्शन स्टैंडर्ड है, इसका आंसर हो जाएगा। ध्यान देना। अब नेक्स्ट, हेडिंग थ्री के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? सिंपल सा क्वेश्चन है वैसे ही, सिंपल से उनके लिए होगा जो जानते होंगे, जिन जिनको नहीं पता होगा क्या, जो वीडियो देखते होंगे उनको तो पता ही होगा। यही सब क्वेश्चन आएंगे। ये तो कंट्रोल प्लस थ्री होता है इसका आंसर, और हेडिंग थ्री का तो पक्का आएगा, इतना समझ। ये हंड्रेड परसेंट हेडिंग थ्री वाला मेरे पास आया था क्वेश्चन की, ये आया था वन टू थ्री। सिंपल से ये इसमें सिंपल किस लिए है, क्योंकि कंट्रोल प्लस वन होता है हेडिंग वन के लिए, टू होता है टू के लिए, थ्री होता है थ्री के लिए, यही सब सिंपल है ये। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउज़र है? कुछ सिंपल क्वेश्चन भी मिलेंगे आपको एग्जाम में, ये तो सिंपल में आ जाएगा। तो गूगल, याहू, यूट्यूब ये सब नहीं, बल्कि मोजिला फायरफॉक्स है कि नहीं। गूगल क्या है सर्च इंजन, याहू क्या है सर्च इंजन, यूट्यूब क्या है सोशल मीडिया। अब नेक्स्ट, जी यू आई पर आधारित है, इनमें से कौन सा जी यू आई पर आधारित है? जी यू आई मतलब ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, दो तरह का होता है, एक G U I graphical user interface, दूसरा C U I character user interface. C U I को सी एल आई भी कभी कभी बोलते हैं, सी एल आई तो command line interface, C L I मतलब कमांड लाइन इंटरफेस भी होता है, और सी यू आई मतलब करेक्टर यूजर इंटरफेस, उसमें सिर्फ करेक्टर यूज़ किया जाता है। और जी यू आई मतलब ग्राफिकल, ग्राफिक्स होते हैं सब कुछ। कौन सा इसमें जी यू आई है? तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए आपके लिए, क्योंकि आज आपको कुछ ज़्यादा जानकारी मिल जाएगी। जैसे इसमें लिनक्स क्या है, जी यू आई है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है। बाकी सब डॉस जी यू आई नहीं है, यूनिक्स जी यू आई नहीं है। अब क्वेश्चन बदल के भी आएगा एग्जाम, जैसे पूछ लेंगे कि डॉस जी यू आई है, ट्रू है कि फॉल्स, ऐसे भी पूछ सकते हैं, है ना। यूनिक्स जी यू आई है, ट्रू है कि फॉल्स, तो फॉल्स हो जाएगा ना, जी यू आई नहीं है। एम एस डॉस और यूनिक्स जी यू आई नहीं है, लिनक्स है, विंडो जो होता है वो भी जी यू आई होता है, उबुंटू जो होता है वो भी जी यू आई होता है। इतना आपको ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट, बी सी सी का पूर्ण रूप क्या है? बी सी सी, एक होता है सी सी, एक होता है बी सी सी, दोनों ईमेल में यूज किए जाते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है ये, इसका आंसर हो जाएगा ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ये ईमेल में यूज़ किया जाता है। एक होता है सीसी ब्लाइंड, सिर्फ कार्बन कॉपी। तो कार्बन कॉपी क्या होता है, जैसे मान लो कहीं ईमेल आप भेज रहे हो कहीं पे, तो आपको उस जैसे लिख लिए ईमेल किसी को भेजना है, उसी की कॉपी आप कहीं और भेजना है आपको, तो उसको कार्बन कॉपी में डाल दो, ईमेल आईडी उसका, किसी का भी ईमेल आईडी उसमें डाल दो। जैसे टू होता है, टू में क्या होता है कि जहाँ आप भेजते हो उसकी ईमेल आईडी डालते हो आप, नीचे एक सीसी का ऑप्शन होता है, उसमें आप जैसे उसी कॉपी को कहीं और भेजना चाहते हो तो उसका भी ईमेल आईडी वहाँ डाल सकते हो, तो कई सारा ईमेल आईडी वहाँ डाल सकते हो। बीसीसी में क्या होता है कि वो ब्लाइंड कॉर्नर को होती है, छुपा हुआ चीज़, दिखेगा नहीं किसी को, तो उसके लिए बनाया जाता है। ठीक है, अब नेक्स्ट, कैल्क में डेट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? डेट, डेट और टाइम दोनों आता है एग्जाम में। डेट आप बताइए, टाइम मैं बताऊंगा। डेट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की तो कंट्रोल प्लस ये होता है सेमी कॉलन, और control plus shift plus semi colon किसके लिए? टाइम के लिए होता है। तो दोनों आपको ध्यान देना है, दोनों बड़ा इंपॉर्टेंट है। करंट। अब नेक्स्ट, LibreOffice राइटर में स्टैंडर्ड टूल बार को हाइड किया जा सकता है, ये ट्रू है कि फॉल्स? अच्छा, स्टैंडर्ड टूल बार क्या होता है ये भी हमें पता होना चाहिए, है कि नहीं? तो आपको दिखा देता हूँ। जैसे राइटर बोल रहा है तो कैल्क में भी होता है, जैसे कैल्क है ये, तो ये देख रहे हो, ये ऊपर वाला, ये यही है स्टैंडर्ड टूल बार। तो बोला इसको हाइड, हाइड कर सकते हैं, तो होगा कि व्यू में होता है सब कुछ, ये सब जितने भी देखने वाली चीज़ें सब व्यू में होते हैं। तो ये कहाँ पे मिलेगा? ये टूल बार है, टूल बार में मिलेगा। देखो ये है स्टैंडर्ड, तो स्टैंडर्ड पर टिक करो, अभी टिक है पहले से ही, अनटिक कर देता हूँ इसको। देखो ये देखो गायब हो गया ऊपर से, हो गया कि नहीं हो गया? फिर व्यू में जाते हैं, फिर से टूल बार में जाते हैं, फिर स्टैंडर्ड पर टिक कर देते हैं। देखो टिक किया, देखो फिर से आ गया। तो ये होता है स्टैंडर्ड टूल बार। तो क्या बोल रहा है? हाइड किया जा सकता है, तो बिल्कुल सही किया जा सकता है, अभी हो रहा है तो मतलब कर सकते हैं। अब next, maximum attachment size in Yahoo mail. जो याहू मेल होता है उसमें ध्यान से सुनो क्या बोल रहा है, अटैचमेंट साइज जो आप भेज रहे हो, दो तरह का होता है, ध्यान में रखना है आपको। एक होता है अटैचमेंट जो भेजा जाता है, एक पूछते हैं कि किसी भी मेल का, जीमेल का, याहू मेल का स्टोरेज कितनी होती है, ऐसा पूछते हैं। अगर स्टोरेज पूछता है आपसे कभी भी एग्जाम में, तो आपको देखो दो तरह, किसी किसी में टेन जी बी होता है, किसी किसी में फिफ्टीन जी बी, तो पंद्रह जी बी होता है स्टोरेज, जी बी में होता है। भेजने की बात करें तो पच्चीस एम बी, सिर्फ याहू में नहीं, जीमेल में सेम पच्चीस एम बी होता है मैक्सिमम, इतना आपको ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट, LibreOffice राइटर में फॉन्ट साइज इंक्रीज करने की शॉर्टकट की क्या है? फॉन्ट साइज की बात कर रहा है ये, इंक्रीज करने की, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? देखो ए एंड बी मैं कर रहा हूँ, आपको नहीं करना वहाँ पर, आप, मैं समझाता हूँ, समझ लो। वैसे होता है क्या है ना, ए नंबर वाला ये वाला होता है, ए एग्जाम में पूछते भी हैं ज़्यादातर, लेकिन ये मैंने क्यों बता दिया बी वाला, मान लो लिख दिया अगर एग्जाम में तो आपको वो भी होता है। क्यों?
क्योंकि आप देखोगे ना एक ही बटन पे दोनों होता है, जैसे ये वाला जिस पे होता है ना वो भी इस पे भी यही सेम होता है, समझ रहे हो नहीं ये बात? तो उसी एक ही बटन पे ये दोनों होते हैं ब्रैकेट, तो दोनों आपको ध्यान में रखना है। मान लो ऐसे होता है ए नंबर वाला, यही पूछते भी हैं ज़्यादातर, लेकिन आप मान लो ये भी दे दिए तो एक ही बटन पे दोनों होते हैं, इसलिए मैंने आपको बता दिया। फिर दोस्तों बस यही था आज का आखिरी क्वेश्चन। तो अब आते हैं जो कल मैंने क्वेश्चन पूछा उसको देखते हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, तो वीडियो को सब लोग लाइक करना, जो लोग अभी तक नहीं किए हो तो लाइक सब लोग कर देना, और जो लोग नए हो चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर देना। चलिए फिर आते हैं क्वेश्चन पे। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था कि उमंग का फुल फॉर्म क्या होता है, तो उमंग मतलब unified mobile application for new age governance. इस पे भारत सरकार की जितनी भी योजनाएं होती हैं उसके सहायता के लिए आप बनाया गया है ये। आप कुछ भी इसमें बहुत सारी योजनाएं होती हैं, बहुत सारे यूज कर सकते हो इसमें, ठीक है। और LibreOffice Impress में सेव की हुई फाइल पूछा था एक्सटेंशन, तो ODP होता है, डॉट ODP। अगर इम्प्रेस पूछ रहा है मतलब इम्प्रेस में क्या होता है, प्रेजेंटेशन बनता है, इसलिए पी फॉर प्रेजेंटेशन होता है, इसलिए उसका हो जाएगा। स्प्रेडशीट मतलब कैल्क होता है तो उसका ODS हो जाता है यहाँ पे, एस फॉर स्प्रेडशीट। और राइटर जो होता है उसमें टेक्स्ट लिखते हैं हम तो उसका होता है ODT, T for text. इतना ध्यान रखना है आपको। अमृता कुमारी, कुमारी रेणु, दीपक राठौर, उत्कर्ष पटेल, राम कुमार अग्रवाल, आरती कुशवाहा, इन सब ने इसका सही आंसर दिया। आज का क्वेश्चन है shortcut for full screen LibreOffice Writer. LibreOffice Writer में फुल स्क्रीन करने की शॉर्टकट की क्या होती है और रो इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? नहीं, इंसर्ट रो किस मेनू में पाया जाता है? कैल्क में, इन कैल्क। इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आपको देना है, ठीक है। रो इंसर्ट करने कहाँ किस मेनू में होता है रो इंसर्ट करना, और shortcut key for full screen writer, ये दोनों जिसको नहीं पता तो वीडियो देख लोगे तो आपको मिल जाएगा वहाँ पे। कैल्क और राइटर में सब कुछ है और ये क्वेश्चन बहुत पूछते हैं। बस फिर आंसर सबको देना है। फिर इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।